हेलो दोस्तों, welcome back to music sound musical instrument repairing channel. तो दोस्तों आज हमारे पास में एक Roland का Juno G I keyboard repair में आया हुआ है। यहाँ पर एक बार मॉडल बता दीजिए आप। इसमें प्रॉब्लम ये है कि इसकी डिस्प्ले सही तरीके से दिख नहीं रही है, इसकी डिस्प्ले का प्रॉब्लम है। इसे हम एक बार ऑन करके देख लेते हैं। देखिएगा इसमें अभी Roland आ गया है, अभी लिखा हुआ। देखिए इस अभी Keyboard कंप्लीट ऑन हो चुका है, लेकिन इसकी डिस्प्ले जो दिखनी चाहिए प्रॉपर वो सही तरीके से दिख नहीं रही है, आजू बाजू से भी बीच में से भी। बस ये Keyboard में यही प्रॉब्लम है। तो गाइस आज हम इसी का सॉल्यूशन करेंगे और इसी को आज हम रिपेयर करेंगे। और दोस्तों आज आप वीडियो को पूरा देखिए और एंजॉय कीजिए। तो फिर चलिए इसे ओपन करते हैं। तो गाइस इस Keyboard का हमने बैक कवर भी ओपन कर लिया है। इसे हम आगे भी पूरा Keyboard को इसकी डिस्प्ले को हम ओपन करेंगे, ठीक है। चलिए।
तो दोस्तों ये Keyboard के अपना डिस्प्ले भी ओपन कर ली है और इसे मैं इसका सॉल्यूशन करूँगा और मैं इसे आपको रिपेयर करके दिखाता हूँ फिर बाद में। चलो पता। तो दोस्तों जैसा कि इस Keyboard के अंदर जो डिस्प्ले का जो प्रॉब्लम था उसको मैंने सॉल्व कर दिया है। एक बार मैं आपको ऑन करके दिखा देता हूँ, थोड़ा नज़दीक लाइए कैमरे को। देख सकते हैं गाइस अभी आप डिस्प्ले की क्लियरिटी बिल्कुल हमारी डिस्प्ले बिल्कुल कंप्लीट हो चुकी है। देखिए इसमें परफेक्ट अभी लिखा हुआ आ गया है, बिल्कुल नई नई जैसे बिल्कुल डिस्प्ले हो चुकी है अभी। तो गाइस चलिए पहले इसे हम फिट कर लेते हैं। तो जैसा कि गाइस इस Keyboard को अभी हमने कंप्लीट फिटिंग अभी कर दिया है। इस Keyboard में जो डिस्प्ले का प्रॉब्लम था उसे हमने सॉल्व कर दिया है। एक बार इसे ऑन करके हम चेक कर लेते हैं कि एडेप्टर मैंने लगाया हुआ है इसका। देख सकते हैं गाइस आप इसकी डिस्प्ले बिल्कुल अभी कंप्लीट आ गई है। जो भी इसमें जो प्रॉब्लम था डिस्प्ले का जो क्लियर जो नहीं जो नहीं दिख रही थी अभी वो क्लियर आ गई है। तो गाइस अगर इसी टाइप का अगर आपको कोई भी Keyboard में या कोई भी सिंथेसाइजर के अंदर कुछ प्रॉब्लम आता है तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। और आप अगर मुझसे कांटेक्ट करते हो तो प्लीज़ मुझे दोपहर को बारह बजे बाद ही कॉल करें। और गाइस मैं मेरा आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर में मेरा एड्रेस वगैरह आपको दे दूँगा। तो फिर गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।